हेलो फ्रेंड्स, मैं भारती आप सभी का अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ 36 साइज के according back neck blouse design share करने जा रही हूँ। यहाँ पे मैंने अस्तर और मेन फैब्रिक का कपड़ा लिया है। इस तरीके से अस्तर के कपड़े को आपको क्या करना है, सबसे पहले दो फोल्ड लगा कर लेना है और इसके बाद हम नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके सबसे पहले कपड़े को सीधा कर लेते हैं। हाफ इंच की एक लाइन सीधी रखिएगा और इससे कपड़ा बिल्कुल सीधा हो जाएगा आपका। अब हम यहाँ पे देखिए लेंथ लेंगे। तैयार लेंथ हमें यहाँ पे 14 इंच रखना है, तो 1 इंच मैंने यहाँ पे सिलाई मार्जिन का प्लस करके लिया है। टोटल लंबाई मैंने रखी है यहाँ से 15 इंच पे। जितना भी आपको लेंथ चाहिए उसमें 1 इंच प्लस करके आपको लेना है सिलाई मार्जिन का। अब हम 36 साइज़ के अकॉर्डिंग यहाँ पे शोल्डर लेंगे 7 इंच और आर्मोस हमें भी रखना है यहाँ से 7 इंच पे ही। अच्छे से हम बॉक्स बना लेंगे। एक देखिए हाफ इंच की हमें तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है जो कि आर्मोल्स की गोलाई लगेगी यहाँ से। और इसके बाद हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे। 36 साइज के अकॉर्डिंग हम चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेंगे 9 इंच, 1.5 इंच मैंने सिलाई मार्जिन को रखा है। यहाँ से हम आर्मोल्स की गोलाई दे देंगे और शोल्डर को भी हाफ इंच हम डाउन कर लेते हैं। इसके बाद कमर है हमारा 30 इंच, तो इसका भी हम फोर्थ पार्ट लेंगे 7.5 इंच, 1.5 इंच मैंने सिलाई मार्जिन को रखा है। 1 इंच हम और एक्स्ट्रा लेंगे जो कि बैक साइड में प्लेट्स लगाएंगे उसके लिए। मार्किंग हमारी हो चुकी है। अच्छे से हम बैक पार्ट को कट कर लेते हैं। बैक पार्ट की कटिंग हम कर लेंगे और इसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले बोट नेक तैयार कर लेते हैं। यहाँ से हम इसकी चौड़ाई लेंगे देखिए 3 इंच पे और लेंथ मैंने रखी है 3.5 इंच पे। छोटा सा बॉक्स बना लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे गोलाई दे देंगे। टोटल हमारी देखिए 1 इंच की यहाँ से गोलाई रहेगी। और इसके बाद हम यहाँ पे देखिए दूसरे डिज़ाइन के पैटर्न को तैयार करेंगे। तो गले से आपको क्या करना है, 1.5 इंच तक छोड़ के मार्किंग करनी है सबसे पहले। इसके बाद हम 2.5 इंच पे मार्क करेंगे इसकी चौड़ाई के लिए। नीचे से भी हम 1 से हाफ इंच तक आप छोड़ दीजिएगा। यहाँ देखिए हम 1 इंच तक यहाँ पे मार्किंग करेंगे और दूसरा डिज़ाइन जो स्टार्ट करेंगे हम वो 6 इंच पे लेंगे। 6 इंच पे हमारी मार्किंग रहेगी इस तरीके से। और उसके बाद देखिए डिज़ाइन को हम यहाँ पे इस तरीके से मिलाएंगे। इसके बाद यहाँ से भी हम 2.5 इंच पे मार्क कर लेते हैं और दूसरा डिज़ाइन हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा। इस तरीके से हम डॉट डॉट करके हम दोनों ही पैटर्न को रेडी कर लेते हैं। उसके बाद हम लाइन को अच्छे तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ से मैंने दोनों ही डिज़ाइन को तैयार कर लिया है और इसके बाद हम खोल के इस तरीके से इसे देखिए यहाँ पे फोल्ड करके हम दूसरे साइड से भी इस मार्किंग को ले लेंगे। तो हाथ से आप प्रेस करके आप यहाँ पे मार्किंग को अच्छे तरीके से लगा लीजिएगा। और यहाँ से हम हाफ से भी ये देखिए मार्किंग कर लेते हैं।
अच्छे से हम डिज़ाइन को ड्रॉ कर लेंगे और इस डिज़ाइन को हम यहाँ पे मेन फैब्रिक के साथ लेंगे। मेन फैब्रिक में आपको कपड़ा यहाँ से देखिए एक इंच एक्स्ट्रा लेना है बढ़ाकर, इससे कपड़ा बिल्कुल अच्छे तरीके से हमारा सेट होगा और बड़ा या छोटा भी नहीं पड़ेगा। इसके बाद मैंने जो लाइन को ड्रॉ किया था इसी के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पे सिलाई देना है और इस नेक डिज़ाइन को हम यहाँ पे पलट कर तैयार करेंगे। और गले की डिज़ाइन में अगर और भी आप फिनिशिंग चाहते हैं तो इसके साथ पेपर पेस्टिंग यूज़ कीजिएगा। ये देखिएगा गले के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे सिलाई देंगे। तो ये हमारी सिलाई लग चुकी है। इसके बाद हम यहाँ से देखिए जो एक्स्ट्रा कपड़ा है कट कर लेना है। हाफ इंच आप सिलाई मार्जिन में रखिएगा। इसके बाद आपको जो एक्स्ट्रा कपड़ा है आपको बहुत अच्छे तरीके से कट कर लेना है। तो ये हमारी कटिंग हो चुकी है। इसमें अब हम क्या करेंगे, छोटा-छोटा कट लगा लेंगे। अंदर की ओर से आपको कट दे देना है, बहुत ही बारीक रूप से आपको कट लगाना है। ध्यान रहे कि आपकी सिलाई कट ना हो। इसके बाद हम इसे पलट लेते हैं। पलट कर हम अस्तर को अंदर की ओर से फोल्ड कर देंगे अच्छे से। और यहाँ से किसी भी नोकीली चीज़ से आप सारे कोन को निकाल लीजिएगा अच्छे तरीके से, ताकि इसकी अच्छी फिनिशिंग आए। ये देखिएगा। और यहाँ से अब हम क्या करेंगे, इसमें वन पेयर मार्जिन रख के आपको पूरी ही गले के अकॉर्डिंग दोबारा से एक सिलाई देनी है ऊपर की ओर से। इससे अच्छे तरीके से हमारा डिज़ाइन का पैटर्न सेट हो जाएगा। और यहाँ से हम क्या करेंगे, पूरा ही सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लेंगे। तो गले को मैंने अच्छे तरीके से अटैच कर लिया है और अब हम बाहर की ओर से भी सिलाई देंगे। तो यहाँ से हम अस्तर को मेन फैब्रिक के साथ अटैच कर लेते हैं। हाथों से आप अच्छे तरीके से सेट करते जाइएगा और नीचे से आपको क्या करना है, पूरे ही इसे सेट कर लेना है सिलाई देकर। इसके बाद इसमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा आपको लगे इसको कट कर लेना है। तो मेन फैब्रिक से हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसको हम कट कर लेंगे और यहाँ से अब हम कमर पट्टी बना लेते हैं। दो इंच की चौड़ाई में मैंने कपड़े को लिया है। अस्तर के कपड़े को हम रखेंगे यहाँ से कमर पट्टी बनाने के लिए और इसे दो फोल्ड लगाकर हमें नीचे से सिलाई देना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसे कपड़े को खोल लेंगे और एक सिलाई हमारी अस्तर पर रहेगी। यहाँ से हम अस्तर के कपड़े को अंदर की ओर फोल्ड कर लेते हैं और एक सिलाई फिनिशिंग की दे देंगे।
तो ये हमारी कंप्लीट हो चुकी है कमर पट्टी बनकर। और अब हम यहाँ से देखिए डिज़ाइन को तैयार करने के लिए देखिए हम क्या कर रहे हैं, इसे हम हाफ से फोल्ड कर लेते हैं। सबसे पहले अच्छे तरीके से सेंटर को मिलाकर आपको सेट कर लेना है। और यहाँ से डिज़ाइन को तैयार करने के लिए हम लेंगे पेपर पेस्टिंग। कोई भी आप चौड़ी सी पेपर पेस्टिंग ले लीजिएगा, जो आपका वेस्टेज में है आप उसी को यूज़ कीजिएगा। और यहाँ से हम क्या करेंगे, इस नेक को अच्छे तरीके से सेट कर लेते हैं और यहाँ से हम मार्किंग कर लेंगे। सिर्फ नीचे ही डिज़ाइन से हमारा ये मार्किंग रहेगा। और अब हम मार्किंग के अनुसार बाहर की ओर से भी ड्रॉ कर लेंगे। बाहर की ओर से हमें एक से एक इंच तक भी मैंने यहाँ पे रखा है, ये देखिएगा एक इंच तक बाहर की ओर से लाइन को ड्रॉ कर लीजिएगा और अच्छे से कट भी कर लीजिएगा। और अब हम पेपर पेस्टिंग को इस तरीके से यहाँ पे अस्तर के साथ अटैच कर लेते हैं। ये अस्तर हमारे बाहर की ओर से रहेगी, इसमें अच्छी तरीके से फिनिशिंग भी आ जाएगी। सिलाई देकर आप कॉर्नर की इसे कंप्लीट कर लीजिएगा। इसके बाद इसमें जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हम कट करके इसे मिला लेते हैं। तो ये देखिएगा इस तरीके से ये आएगा। और यहाँ से अब हम क्या करेंगे, देखिए एक कॉन्ट्रास्ट कलर में फैब्रिक को लिए हैं। यहाँ से हमें इस तरीके से प्लेट तैयार करना है। थोड़ी सी हमें लेंथ में इसे रखनी है और टोटल हमें इसकी लंबाई रखी है सिक्सटीन इंच पर। और यहाँ से हम क्या करेंगे, इसमें छोटा छोटा प्लेट्स दे देते हैं। पहले हम एक साइड से प्लेट्स लगाएंगे, ये देखिएगा। इसके बाद हम यहाँ पे दूसरे साइड से भी सेम प्लेट्स इसी तरीके से बना लेंगे। प्लेट्स आपका आगे पीछे नहीं आना चाहिए, बिल्कुल यहाँ पे जो हमारा ये प्लेट्स इस साइड था इसी तरीके से हम दूसरे साइड से भी सेट करके इसमें सिलाई देंगे। तो इस तरीके से देखिए ये हमारा प्लेट्स रेडी हो चुका है और अब हम इसे डिज़ाइन के साथ सेट कर लेते हैं। तो यहाँ से ये हमारा जो कटिंग पीसेस था हम इसको यहाँ पे रख लेंगे। अच्छे से आपको सेट कर लेना है। इसके बाद हम यहाँ पे पिन से इसे अटैच कर लेंगे और यहाँ से हम कॉर्नर की सिलाई देकर इसे देखिए सेट कर लेते हैं। पूरी ही डिज़ाइन के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे सिलाई को अच्छे से लगा लेंगे और इसके बाद इसमें भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा आपको लगे कट कर लेना है। पिन को आपको निकाल लेना है और यहाँ से बिल्कुल बराबर में कट करेंगे हम। देखिए सिलाई से बिल्कुल मिलाते हुए हम यहाँ कटिंग करेंगे। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हमें कट कर लेना है। इसके बाद हम यहाँ पे देखिए इसमें पाइपिंग बनाएंगे। तो पाइपिंग बनाने से पहले हम इसके सेंटर से क्या करेंगे, एक सिलाई देकर इसे फिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ से हम इसे पहले फिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे पाइपिंग को तैयार करेंगे। तो पाइपिंग को तैयार करने के लिए मैंने यहाँ पे दो इंच की चौड़ाई में कपड़े को लिया है। उरेब कपड़े में मैंने इसे कट किया है मेन फैब्रिक से। इसके बाद हम यहाँ पे देखिए नीचे से इसको लेंगे, इस तरीके से आपको सेट करना है और पूरी कॉर्नर्स की सिलाई देकर आप इसे फिनिशिंग कीजिएगा।
तो इस तरीके से कॉर्नर की सिलाई देते जाना है आपको। सेंटर से कट कर लेंगे क्योंकि यहाँ से हमें देखिए इस तरीके से घुमाकर यहाँ पे हमें सेट करना है। ये देखिएगा डिज़ाइन के अकॉर्डिंग हमारी सिलाई लग चुकी है। यहाँ से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हम कट कर लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे इसको पलट कर लेंगे। यहाँ देखिए कोन वाले जगह पे आपको क्या करना है, कट बना लेना है। इससे अच्छे तरीके से ये अंदर की ओर फोल्ड हो जाएगा। अब जितना भी पतला पाइपिंग आपको चाहिए उतना ही कपड़े में बाहर की ओर से रखिएगा। इसके बाद आपको जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हम अंदर की ओर दे देना है। देखिए अंदर की ओर लगाते हुए आपको फिनिशिंग देना है सिलाई की। यहाँ से हम नीचे से भी फिनिशिंग दे देंगे। कपड़े को अच्छे तरीके से फोल्ड लगाकर आप एक से दो सिलाई करके पक्का कर लीजिएगा। इसके बाद हम बीच सेंटर में डिज़ाइन को डालेंगे। तो इसके लिए मैंने रेडीमेड डोरी को यूज़ किया है और यहाँ से हमें इस तरीके से पहले ऊपर से फिक्स कर लेना है अच्छे से एक से दो सिलाई लगाकर और इस तरीके से हमें यहाँ पे देखिए जिग जैग शेप देना है। धागे को आपको पलट पलट कर इस तरीके से सिलाई देते जाना है। नीचे तक हम यहाँ पे सिलाई को लगा लेंगे अच्छे तरीके से और यहाँ से अब हम क्या करेंगे देखिए जितनी भी लंबी डोरी है इसका हम सबसे पहले डबल फोल्ड कर लेते हैं इसे और यहाँ से हम डोरी से ही बो बना लेंगे। यहाँ से हम बो बना लिए हैं और अच्छे तरीके से हम बीच सेंटर से सिलाई देंगे। बीच सेंटर सिलाई लगाकर हम इसे अच्छे से फिक्स कर लेंगे एक से दो सिलाई लगाकर। इसके बाद इसमें जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा धागा है हमें कट कर लेना है। तो यहाँ से हमको जितना तक धागे में लटकन बनाना है उतना तक ही रखेंगे, बाकी एक्स्ट्रा डोरी को कट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम देखिए लटकन बनाएंगे। मेन फैब्रिक से ही मैंने कपड़े को लिया है और इस तरीके से फोल्ड लगाकर सिलाई देंगे और इसमें जो एक्स्ट्रा कपड़ा है कट कर लेते हैं और इसे पलट कर सीधा कर लेंगे। इसी तरीके से हम दूसरे पीसेस को भी तैयार कर लेते हैं। यहाँ से हमारा जो देखिए बीच सेंटर से जो डिज़ाइन मैंने रेडी किया था इसके अब हमें सेंटर से ही मोती को फिल करना है। तो मैंने यहाँ पे गोल्डन कलर की मोती को यूज़ किया है और ये हमारा मीडियम साइज़ में मोती है। आप चाहे तो कोई भी तरह की मोती को यूज़ कर सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट में भी मोती को आप ले सकते हैं। और इस तरीके से हम फिल कर देंगे इसे पूरी नीचे तक हमें यहाँ पे देखिए फिल कर लेना है। उसके बाद हमारा जो है यहाँ पे तीसरा फ्लावर हम रेडी करेंगे। तो एक्स्ट्रा धागा जो हमारा यहाँ पे है इसे इस तरीके से हमें फोल्ड करना है और ये हमारा तीसरा फ्लावर रेडी हो जाएगा। सुई धागे की मदद से हम इसको अच्छे तरीके से फिक्स कर लेते हैं।
आप चाहे तो यहाँ पे लटकन को थोड़ी लेंथ में भी रख सकते हैं, डिज़ाइन ये इस तरीके से भी अच्छी लगेगी। और यहाँ भी सेंटर में भी हम क्या करेंगे, ये मोती को डाल लेते हैं। ये देखिएगा इस तरीके से ये डिज़ाइन हमारा बनकर तैयार होगा। और इसे हम क्या करेंगे, यहाँ से अच्छे तरीके से दो तीन सिलाई लगाकर फिक्स कर लेंगे और इसे हम गले पे इसे सेट कर लेंगे। गले में आपको नीचे से इस तरीके से रखकर यहाँ देखिए सेट कर लेना है। अच्छे से हम पिन से टेस्ट कर लेंगे और यहाँ से हम सिलाई देकर इसे अच्छे तरीके से फिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिएगा, सबसे पहले मैंने इसे यहाँ पे टेस्ट कर लिया है और उसके बाद सिलाई देकर हम इसे कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ पे भी हम इसे ज्वाइंट कर लेते हैं। बोट नेक के पास हमारा जो ये देखिए डेढ़ इंच की चौड़ाई में हमारा फैब्रिक था, इसको हम यहाँ पे गले से ज्वाइंट कर लेते हैं। इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, लेस को देखिए कवर करेंगे। जो हमारी सिलाई थी इसके ऊपर से हमें लेस को लगाना है। ये देखिएगा इस तरीके से आपको यहाँ पे सिलाई देते जाना है। पूरी ही गले के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे लेस से लगा लेना है। यहाँ से भी हम घुमाकर इस तरीके से सिलाई देंगे और नीचे तक ये हमारी सिलाई आएगी। यहाँ से हम एक्स्ट्रा लेस को कट कर लेते हैं और इसके बाद अंदर की ओर फोल्ड करके हम यहाँ पे फिनिशिंग सिलाई देंगे। इसके बाद हम बोट नेक पर भी इसी लेस को यहाँ पे लगा लेते हैं। अच्छे तरीके से ये हमारी फिनिशिंग आ जाएगी और यह डिज़ाइन हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। और अब हम क्या करेंगे, इसमें बैक साइड में प्लेट्स बना लेते हैं। टोटल एक इंच का हम प्लेट्स दोनों ही साइड बना लेंगे। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।